सबसे पसंद के आजाने वाला नियूज रिपोटर और एंकर रज़त शर्मा का जनम हुआ था 18 फेबरवरी 1997 को रज़त शर्मा अपने 6 भाई और एक बहन में सबसे छोटा थे और उनका जनम काफी लोवर मिडल टास फैमिली में हुआ था जहां उन्हें ना तो बिजले का सुभीदा था ना उन्हें रणिंग वाटर का सुभीदा था और रज़त शर्मा ये भी बताते हैं कि उन्हें नहाने के लिए म्यूसिबल टिके टैप वाटर में जाना पड़ता था और वो उनके एक भाई को उनकी मा उनके बहन के लिए पानी लाना पड़ता था उसी टैप वाटर से मगर बचपन से ही रज़त शर्मा पड़ाई में अच्छी होने के कारण उन्होंने म्यूसिबल स्कूल में एड्मिशन ले लिया मगर उन्हीं पूरे दिन ही स्कूल जाने आने में ही बीच जाता था इसलिए पड़ने के लिए रज़त शर्मा को रोज रात सबजी मंडी रेल्वे स्टेशन के लैम्पोस्ट के नीचे जाके पड़ना पड़ता था और किसी तरही से स्कूल को कंप्लिट करने के बाद में रज़त ने एसर सीसी कॉलेज में बीकॉम के लिए एड्मिशन ले लिया मगर उहाँ पर भी उन्हें पड़ने के लिए काफी जादा प्रॉब्लेम हो रहे थे क्योंकि और उनके फीज देने तक की भी पैसा उनके पास नहीं हुआ करता था इसलिए ही वो अपने सीनियर से पैसे के लिए मदद मांगते थे और लगली उनके सीनियर उन्हें पढ़ने के लिए मदद करते थे उनके senior में से एक जो नाम आता है वो है भारत के अभी के अर्थ्रमंटरी स्री अरुन जेटली जो उन्हें पढ़ाई के लिए काफी जादा मदद किया करते थे और सिर्फ पढ़ाई के लिए नहीं अरुन जेटली ने उन्हें काफी मदद भी किया करते थे जीवन में अच्छे दिख को जान ले के लिए और जीवन में अच्छी दिशा को गाइट करने के लिए अपने पढ़ाई को खतम होने के बाद में रजट शर्मा ने अपनी पॉलिटिकल दीख को इंटरेस्ट को बढ़ाने के लिए सेवेंटीस की जेपी मुवेंट में पाट लिया था और वहाँ पे उन्हें काफी सारा दिक्कते आये थी और उसके बज़े से उन्हें 11 मैने के लिए तिहार जेल में भी बिताना पड़ा था मगर 11 मैने तक तिहार जेल में के बिताने के बाद में जब वो भार छुटे तब उनके दोस्त स्री बिजय गोयल राज्य शवा की MP बने और उन्हें इसी बज़े से बहुत सारी मदद मिली और उन्हें जो है जिनरल सिकेटरी सिलेक्ट किया गया और उनके बाद उनके सारे दोस्त और सिनियर जैसे कि अरुन जेटली, विजय गोयल, सितरा मियर्चुरी, सरत यादब और उसके बाद गुलाल नवी अजाद और राजेश पाइलोट ने मिलके पॉलिटिकल दीक में काफी जादा प्रोग्रेस करने लगे और उसके साथ साथ रज़त ने अपनी M.com की पढ़ाई भी शुरू कर दी उसके बाद रज़त ने अपने जनरलिजम की दीक को जानने लगे और उसे सुधारने के लिए जनरलिजम में कोर्स करना स्टार्ट कर दिये और जनरलिजम में कोर्स कम्प्रीट करने के बाद ही उन्हें एक नौकरी मिल गया फेमस बिंगॉली न्यूस पेपर आनंदो बाजार पत्रिका में एजे राइटर और उसमें वो जो है सिंडिकेट के उपर कलम बगेरा लिखते थे उसके बाद रज़त को एक नौकरी भी मिल गई और नौकरी उन्हें मिला था ओन लोकर नाम की एक पत्रिका में जहां पे उन्हें मेगजिन में लिखना पड़ता था और उसके लिए उनके तीन सुरुपे तक हर मेने पगार मिलता था मगर बाद में उन्हें ओंकर न्यूस का ही चीफ एडिटर बना दिया गया मगर दो साल के कड़ी मेहनत के बाद रजत शर्मा को उसी न्यूस पेपर में एजे ब्यूरो चीफ बना दिया गया था जहां वो सिर्फ एक टेनी रिपोर्टर की तरह ही आये थे और उसके एक साल बादी उस न्यूस पेपर का उन्हें एडिटर भी बना दिया गया था तब सिर्फ उनके उमर सिर्फ 28 साली हुआ करती थी 88 में रजत ने ओमकार न्यूस में अपना काम छोड़ दिया और संडे अब्जार्बन में एजे एडिटर जॉइन कर लिये उसके बाद काफी सारे न्यूस पेपर में काम किये हैं जैसी देली न्यूस पेपर ही उनमें से एक बड़ा नाम निकल के आता है वहाँ पर भी उन्होंने करीबन 10 साल तक एजे एडिटर काम किया है और उसके बाद 1992 में उन्होंने उनकी SRCC के मित्रे स्री गुलशन ग्रोवर और G News Media के President स्री सुभाज जी का इंटर्वी लिया और जो इंटर्वी था ओ एक अदालत में लिया गया था यानि कि अदालत के थीम में लिया गया था जो भारत की काफी लोगों को बहुत ही पसंद आया और इसी वज़े से ही February 1993 में रज़त शर्मा ने एक नया शो शुरुबात किया जिनका नाम रखाया गया आपकी अदालत और उनकी फर्स्ट एपिसोड एड हुआ 14th March 1993 को और उस एपिसोड में उन्होंने स्री लालू पशाद यादब जी का इंटर्वी लिया जो काफी पॉपुलर हो गया है उनके बाद धिरे-धिरे एक एक करके TN सेशान, कपिल देव, कुलवन सिंग ना जैसी बहुत सारी फेमस हस्तियों के इंटर्वियों लेते-लेते वो शो एक बड़ा हिट बन गया और वो शो धिरे-धिरे एशिया, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में भी देखने लगा और उसके दो साल बाद 1995 ने रज़त शर्मा और उनके वाइफ रितु ने एक इंडिमेंडेंडन न्यूस सर्विस आइनेस नाम के एक पोड़क्शन हाउस का उपन किया और उनके अंडर ही एक नया TV channel लॉंज कर दे गया जिसका नाम था इंडिया TV और 2004 के पहले भी में ही इन्डिया TV पहले बार टेलिवीशन में याट किया गया और उसके साथ आस आपके आदाराद भी इंडिया TV में शिफ्ट कर लिया गया जो की इंडियन टेलिविशन हिस्ट्री के सबसे पॉपुलर शोज में से एक निकल के आया है मगर इंडिया टीवी के शुरवाती दोर को देखा जाए तो रज़त शर्मा और उनके वाइफ को काफी सारे मुश्किलों की शामना करना पड़ा मगर बहुत सारे मुश्किलों के सामना करने के बाद में 2008 और 2009 में रज़त शर्मा और इंडियन टीवी को करीवन 120 प्रदिसेंट का रेविन्यू ग्रोथ मिल बहुत हेवी मायने में देखनी को मिला था और उसके बाद 2013 के डिसंबर में राज़त शर्मा और इंडिया टीवी के तरफ से एक आपकी अदालत का एक एपिसोड एयरट किया गया जिसमें वो बर्तमान पधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का इंटर्वियू लिये थे जो ततकालिन टेलिविशन हिस्ट्री की सारे क्लास फैमिली को बिलॉंग करते हुए भी इतने अच्छी और इतनी इस्टैबली जगा पे पहुंचे हैं रज़त शर्मा हरवक्त एक बात कहते हैं कि जब वो स्ट्रागल कर रहे थे तो एक ही चीज़ जानते थे कि मेरे इस ट्रागल को मेरे इस गरिभी को सिर्फ मेरा उसके साथ साथ बेल आइकन को भी दबा लेजेगा क्योंकि हम इसी तरीके से वीडियो आप सब के लिए लाते रहते हैं